कि चलिए मेरे प्यारे विदरत parenthित मैंनों के सर्व को जितने वी हमारे प्यारे मित्र दोस्त ङली जुड़े हुए हैं कि सभी से के सेटन को ज्याधा से ज्याधा आप लोग अपने दोस्तों तक सेर करें अपने तक पहुंचाए चलिए अब यहां से हम लोग टेकनीसियन सेट नमबर नौ में पूछे गए रिजनिंग के सारे कोस्टन एक एक करके हम लोग देखेंगे कि किस टाइब के कौन से लेवल के कोस्टन आपके पूछे जा रहे तो सबसे पहले यहां नजर डालिएगा कोस्टन न आपके बिवस्थित किये गए तो यहां से बना दीजे यह 6 वाक्स उपर से नीचे तो यह हो गया एक दो तीन चार पाँच और छे अब सबाल में यह बोला गया किन्तु उनका इसी क्रम में होना अनिवार नहीं है बी को उपर से दूसरे अस्थान पे रखा गया अब बी को उपर से दूसरा रखेंगे तो पहला दूसरा यह वाला जो अस्थान है किस के लिए हो जाएगा बी के लिए आगे आपको बोल रहा है कि केवल डी को ए और बी के बीच में रखा जाएगा तो जाहिर सी बात है डी का अस्थान यहां होगा एक अस्थान यह तभी तो ए और d के बीच केवल एक डिबा रखा गया अगर जब से नीचे होगा तो एक मातर ये खाली है तो f का यहां हो जाएगा छे डब्बे में सारे आगे sea के लिए यह वाले अस्थान हो जाएंगे तब सवाल में पूछ रहा कि कौन सा डब्बा नीचे से दूसरे अस्थान पे रखा गया तो देखे नीचे से दूसरे अस्थान पे कौन है तो आपका डब्बा ई है तो right answer हो जाएगा option number b question number 1 का जो answer होगा बावू वो आपका option number 2 हो जाएगा तो अभी जो भी live session में जुड़े हुए हैं आप लोग भी question को देखिए और अपना answer comment करते रहिए लगातार आप लोग live में जुड़े रहिए एक नमर तो पहले हम लोगों ने देख लिया था अब देखेंगे question number 2 आपके क जानवी और परनिता एक पंक्ती के सिरो पर खड़े हैं अगर दो पंक्ती है वावो तो इसमें बोला गया कि दोनों पंक्ती के एक पंक्ती के सिरे पर जानवी और परनिता है अगर पंक्ती के एक सिरे पर यहां जानवी का अस्थान होगा तो पंक्ती के दूसरे सिरे पर य प्रवी और फरनीता के बीच केवल 14 विद्यार्थी से तो इन दोनों के बीच की संख्या हो जाएंगे 14 अब सबान बोल रहा कि पंक्ती में कुल कितने विद्यार्थी खड़े हैं तो यहां देखे कुल संख्या अगर देखना देना है तो सभी को जोड़ दीजिए चले आईए अगले सवाल की और पंकज केसरी यह कोचिंग बावू पतना में आपका मुस्ट यह विखना पहारी स्रिद्पुर मोर विखना पहारी में है इसके अलावे बजासमिती में गेट पे भी इसका सेंटर है प्लेट फोरम बाई नवीन कुमार सिंग इसके अलावे किसान कोल्ड स्टोरेज मुसला पूर हाट में भी इसके ब्रांच है तो आपको जो नजदीक पड़े वहां पर जाकर आप अपने बैच से संबंदित कोई के नहीं जा पा रहे थे वो दिकते सुलजा ली गई है और आज से कल तक में आपके सारे रिजल्ट आपको उपलब्द करा दिये जाएंगे तो इसलिए ज्यादा टेंसन लेने की जूरत नहीं है क्लियर चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले कोश्चन की और हम लोग जाते ह दि उस परिक्षा में सभी को अलग-अलग अंग प्राप्त है आगे बोल रहा है सुड़ेश परियंका से अधिक किन्तु अरून से कम अंग प्राप्त किया है इसके बारे हूं सक बॉलро है कि स्वृत ने इन से जियान से zu even कश बढ़ते हैं और आगे बोल रहा है कि से कम अंग प्राप्त किया तो एक और फिगर बनाए दीलन ने राहुल से कम अंग प्राप्त किये अरून ने फिर्यंका और राहुल दोनों से अधिक अंग प्राप्त किया अगर अरून फिर्यंका और राहुल दोनों से अधिक अंग प्राप्त करेगा और सबसे कम अंग जो ह वो है आपका ही वागा तो इसमें देखे बाबु कितने व्यक्ति एक दो ये हो जाएंगे तीन फिर आगे ये अस्थान हो जाएगा चार और फिर ये हो जाएंगे पांच एक दो तीन चार पांच और एक व्यक्ति और हो जाएंगे छे तो ये सबसे कम बाले अस्थान किसका हो इस बारे में हमारे पास कोई जानकारी नहीं है के बली ये जानकारी लेकिन इतना पता है कि ये अरुन जो है वो पिर्यंका से तो ज्यादा है है और ये अरुन जो है वो राहुल से भी ज्यादा अंगप्राप्त किया है देखे यहां सपस्ट है कि अरुन ने पिर्यंका और राहुल दोनों से अधिक अंगप्राप्त किये तो इन छे मित्रों में सरवाधिक अंग प्राप्त कौन करता है ये पूछ रहा है तो देखे पिर्यंका और राहुल दोनों से अरुन ज्यादा करता है और अरुन जो है यहां इससे भी ज्यादा ऐससे क्या नाम दिया गए सुड़े से भी ज्यादा है और सबसे कम यहां पर हीवा का है तो यहां जो हीवा का हो या सबसे कम तो असपस्ट है कि अरून जो है इसमें सबसे ज्यादा अंग प्राप्त करेंगे तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑफशन नमर भी कोशन नमर तीन के बाद चले आईए अगले कोशन की और कोशन नमर चार हम लोग देखेंगे क्या पूछा गया तो चार में बाबु सवाल पुछा है कि उपर युक्त सिंखला में ऐसे कितने श्वर यानि कि ऐसे कितने भावल हैं जिनमें से ठीक जिनमें से परतेक के ठीक पहले एक वेंजन और ठीक वाद भी एक वेंजन यानि दोनों तरफ कॉंसोनेंट होना चाहिए ऐसे भावल को ढूंगे तो पहला भावल आपका यह है जिसके दोनों तरफ में कॉंसोनेंट है दूसरा भावल यह है लेकिन एक तरफ कॉंसोनेंट है लेकिन दूसरे तरफ भावल है इसलिए आप यू को गिंती नहीं करेंगे आप आई को गिंती करेंगे चुकि आई के लिफ्ट में भी देखिए उसी परकार I, A, A तो नहीं होगा, फिर Y भी नहीं, लेकिन लेटर E हो जाएगा, E के देखिए पहले भी कॉंसोनेंट, बाद में भी कॉंसोनेंट, E के बाद अगर आप देखिए तो यहां देखिए और कौन सा होगा आपका, तो यहां लेटर हो जाएगा I, जिससे ठीक पहल लेटर आपके मौझूद है, तो राइट आंसर आपका हो जाता है, ऑप्शन नमर डी, आईए अगले कॉस्चन के और तो चार के बाद देखेंगे, कॉस्चन नमर पांच में, तो यहां कोडिंग पूछ रहा है, कोडिंग में आपको पूछा गया कि डॉलर, उसके बाद आ हेस, उसके बाद है आपका नाइन, फिर दिया गया है फोर, उसके बाद है एड़ दी रेट, और फिर दिया गया है थिरी, इसका कोड आप से पूछा गया, अब इसके लिए देखेंगे, पहला सर्त क्या है, यदि पहला घटक एक परतिक, तो पहला घटक यहां पर कि एक सिंबॉल है, तो यह लागू नहीं होगा, तीसरा कहता है कि यदि दूसरे तीसरे घटक, दोनों पुर्न वर्ग, दूसरे और तीसरे यह पुर्न वर्ग नहीं, दूसरा सिंबॉल है, तो यह वाले भी आपके लागू नहीं होगे, इस नियम के, इस सर्त के अनुसार, इन दोनों के code को जब हम बदलेंगे तो 3 का code जो बाबू यहाँ पर आपका दिया गया है 3 का code यहाँ देखे क्या है तो 3 का code दिया गया आपको L तो हम देखेंगे कि यहाँ L 3 का code है L तो L हो जाएगा $ का code चुकि इन दोनों का आपस में change होगा और dollar के जो code आपको दिये गए N वो हो जाएगा आपके 3 के अस्तान पे अब आगे जो जैसा number symbol है उसका same उससे लिख दीजिए तो हेस का code यहां देख रहे है है तो यहां H हो जाएगा 9 का code J है तो यहां J हो गया 4 का code आपका T दिया गया यहां T हो जाएगा और at the rate का code आपका D हो जाएगा तो right answer होगा LHJ TDN LHJ TDN right answer आपका होगा option number D LHJ TDN आएगे question number 5 के बाद हम लोग देखेंगे question number 6 में हमसे क्या पूछा गया तो यहां पर when diagram से सवाल में सवाल में पूछ रहे है बाबू की कितनी महिलाएं कलाकार model भी है कितनी महिला कलाकार model भी है तो देखें यह जो सरकल है यह दर्सारा महिला को जबकि यह सरकल दर्सारा कलाकार को और यह सरकल दर्सारा मोडल को यानि 17 संख्या आपके ऐसे हैं ऐसे महिलाओं की 17 संख्या है जो की कलाकार है और वह क्या है model है तो राइट आंसर दिजेगा ओप्शन नमर भी छे के बाद चले आईए कोश्चन नमर साथ पे बोल रहा है कि बिंदू S से क्यों तक पहुंचने के लिए एक व्यक्ति को पश्चिम के ओर 83 मीटर चलना होगा बिंदू S से यहां से ध्यान दिजे बिंदू S से क्यों तक पहु फिर जनकारी दिया जाता फिर उसे दाएं मुरना होगा और 240 मीटर चलना होगा अब यहां से दाएं मुरेगा और 240 मीटर चलेगा तो यह आपका हो जाएगा 240 मीटर दाएं उपर फिर आगे बोल रहा है कि उसे पुनह दाएं मुरना है और 147 मीटर चलना अब पुनह दाएं मोरना और 147 चलेगा तो 83 यह हो गया फिर यह आगे चलेगा तो यह हो जाएगा आपका टोटल 113 113 147 मीटर यह हो गया 147 मीटर फिर बोल रहा उसे एक बार पुनह दाय मोरना होगा और गंतब तक पहुंचने के लिए 240 मीटर चलना होगा अब यहां से अगर दाय मोरकर 240 पहुंच चलेगा तो वो इस पॉइंट पे पहुंच जाएगा और यह जो है आपका कौन सा पॉइंट है तो यह पॉइंट दिया गया है पॉइंट क्यू यह है आपका पॉइंट क्यू तब सवाल में पुछा गया कि बिंदू क्यू बिंदू S से कितनी दूर और किस दिशा में यानि कि S से क्यू का दिशा और दूरी आपको बतलाना है तो यहां देखिए आपका S है यहां से क्यू का दिशा और दूरी हम बतलाएंगे तो सबसे पहले आप ध्यान दिजिए यहां से यह 83 सब्सक्राइब कर देंगे तो आपका सोजएगा सात में से तीन जाएगा चार चोदह में से आठ गया तो छह चौशत यानि यहां से एस से क्यो का दूरी आफका हो जाता है चोंशट मीटर और यह डाडिक्सन जो है यह आफका होता है इस डारिक्सन आञेचन दिजेगाओ कुस्टन मराट यहां पर वावू इन्हें कुलीटी से कुस्टन है सबसे पहले हम इस स्टेट्मेंट को सिधा करें तो आफ का होगा वावू के बराबर पी के और पी दोनों क्या हैं बराबर है फिर बोलड़ा पी लेस दिन सी और आगे देखिए पी ग्रेटर देन क्यू तो अब आईए यहां अस्टेट कंकुलूजन पर पहला करा क्यू लेस देन सी अब क्यू और सी के बीच में जब आप आते हैं तो देखिए क्यू के तरफ सी लेस है सी के तरफ ग्रेटर है यहां भी क्यू के तरफ लेस सी के तरफ ग्रेटर पहला नमर कंकुलूजन क्या हो गया तो यहां राइट आंसर होगा ओप्शन नमर सी निसकस एक और दो दोनों आपके क्या है सत्ते हैं कुश्चन नमर आठ के वाद आजाएए कुश्चन नमर उनसर जिसमें आप से पूछा जा रहा है कि 29 जून 2010 को सब्ता का कौन सा दीन होगा तो आप इसे आराम से बना सकते है कैसे बनाएगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे तारीक 29 माह जून का कोड आपका हो जाता है चार दो हजार का कोड होगा वावू उच्छे उसके वाद वर्स आपके हो जाएंगे दस अब इन दस वर्सों में लीप यर की संख्या होता है दो अब इन सभी को साथ से आप भाग होगे तो सेस आपका बच्राइक केवल दो और ये दो जो है मंगलवार का हो जाता है यानि 29 जून 2010 का जो दिन था वो आपका मंगलवार था राइट आंसर होगा ऑप्शन नम्मर भी अगले कोस्चन की और हम लोग आते हैं तो कोस्चन नमर उनसत के बाद देखेगा नेक्स है आपका डवल सी उसके बाद है यू जैड डी फिर आगे दिया गया ओडवलू ई आगे का आपका दिया हुआ है आई टी एफ और उसके बाद आपसे पूछे जा रहे हैं तो सबसे पहले यहां अलफावेट कर पोजीशन नमर डाली सभी अलफावेट का तो एक एक सी का त हो जाएगा ताइस एका पांच आई का नौटी का बीस और एफ का हो जाएगा छे अगर यहां पर देखिए कि स्रीज आपके कैसे चल रहे हैं तो सबसे पहले यहां देखिए माइना सोड़ा यानि एक जो है यह इसका पोजीशन आप रखिए सताइस चुकिशबीस लेटर के जोर देंगे तो एक और शबीस 17 हो जाएगा 27 में से यह तो आप हो जाता 20 21 में मैं से पिर माइनास चे करेंगे तो आप का हो जाएगा 15 अब फिर माइनास चेक करें तो वो कैसे हैं तो यहां पर देखरें हैं आप तीन यानि 26,39, 29 में से 3 जाता है तो होता है 26 यहां पर सीधा सा नियम यह चल रहा है कि 29 में से माइनस 3 हो गया 26 26 में से माइनस 3 हो गया तो आपका हो गया 23 में से माइनस 3 हो गया तो हो गया 17 में से माइनस 3 आपका यह 20 में से माइनस 3 हो जाएगा तो होगा 17 और 17 लेटर आपका होता है क्यों अब अगर तीसरे लेटर को हम देखें तो तीसरा क्या है तो तीसरा में भी यहाँ पर दिया हुआ है C तो C का आगे का लेटर D है यानि एक आगे फिर D से एक लेटर आगे यहाँ पर आपका E दिया गया E से एक लेटर आगे यहाँ पर आपके F दिये गए तो एक लेटर आगे जाएंगे तो 6, 7 और 7 लेटर जो है वो आपका हो जाता है G 6, 1 आपका हो जाता है 7 और 7 लेटर अलफावेट में होता है G तो right answer होगा C, Q, G option number C आपका बिल्कुल सही answer होगे question number 60 का answer हो जाएगा option number C चलिए आगे भरते हम लोग अगले question को देखते हैं question number 7 के बाद question number 61 पे आप लोग देखेंगे तो यहां बोल रहा है plus तथा minus अब 2 तथा 4 को बदलने पर कौन सा समीकरन आपके संतुली तो हो जाएंगे अगर 2 और 4 को हम बदलते हैं अब plus और minus को बदलते हैं 2 और 4 तो आप option number B को चेक करिए तो B को अगर हम चेक करते हैं 2 और 4 को बदलेंगे तो यहां पर हो जाएगा बादू 7 उन्हें आपके हो जाएंगे कितना 2 फिर minus को plus करिए और 2 के जगह पर आप दीजिए 4 भागा आपका हो जाएगा एक minus आपका हो गया 5 अब इसको आगे करने का काम करें दो 7 गुने 2 आपका हो जाएगा 14 पलस यहां पर हो जाएगे आपके 4 मैनस हो गया आपका 5 14 चार हो जाएगा 18 मैनस 5 बरावर आपके हो जाते हैं 13 और यहां भी समीकरन तो वह ही है 13 तो राइट आंसर दीजिएगा option number B question number 61 का जो आंसर है वो आपका हो जाता है option number B 61 के बाद चले आईए question number 62 पे तो 62 में statement क्या करता है statement करता है कुछ L आ रहे हैं तो यहां statement करता है कि कुछ L जो है वह आपका R है अगला statement करता है कुछ A आ रहे है कुछ A जो है आपका R है हमेशा ध्यान रखेगा कि जब एक circle दूसरे circle को इस रूप में काट रही हो तो हमेशा ध्यान रखेगा कि यहां जो conclusion आपका निकाला जाता वो केवल और केवल sum में निकाले जाते हैं अर्थात इन दोनों figure के बीच जो निसकर्स होगा वो केवल कुछ में होगा अगर इन दोनों के बीच conclusion all में बोलेंगे तो यह all का बोलना आपका क्या होगा गलत उसी प्रकार यहां भी R और A के बीच जो भी conclusion होगा वो केवल sum में होगा all में गलत हो जाएंगे दूसरा point यह याद रखे कि जो figure एक दूसरे को touch नहीं कर रहा हो उसके बीच में कोई भी definite conclusion हम लोग नहीं देंगे वहाँ एक भी definite नहीं possibility conclusion आपके हो सकते हैं लेकिन एक भी definite नहीं होगा तीसरा point यह याद रखे कि जब दिये गए सारे statement आपका positive हो तो उस जगह पे कभी भी negative conclusion नहीं निकाले जाते पहला निसकर्स कता है तीसरा चीज यह भी याद रख लीजिए जिससे आपको बनाना आसान हो जाएगा कि जब दिये गए statement में statement आपका sum का हो कुछ का हो तो उस जगह पर कभी भी सभी का conclusion नहीं निकाले जाते तो पहला भी गलत दूसरा भी गलत answer सिधा दीजिएगा option नमर डी कोई भी निसकर्स अनुसरान नहीं करता है केलियर आज आईए अगले point पर question 62 के बाद question 33 देखेगा तो यहाँ पर simple सा काम यह किया गया 111 गुने 2 आफका हो जाता है 222 गुने 2 आफका हो गया 444 तो 444 गुने 2 अगर हम करते हैं तो आफका हो जाता है 888 right answer दीजिएगा आप option नमर डी इरसट के बाद आईए question नमर 64 तो 64 में यहाँ पर E भाग F भाग का मतलब है Rs की पतनी है अर्थात E जो है वह F की पतनी है तो इस कहां फिर फीगर बनाएंगे E जो है वावू वह किसकी पतनी है F की पतनी है अगर E पतनी है तो जाहिसी बात है F उसका पती है पती पतनी के बीच के रिस्ते को हम इस plus के सिंबॉल से दरसाएंगे अगला क्या करता है कि F गुने जे गुना का मतलब दिया गया Rs का भाई है अर्थात F जो है वह J का भाई होगा F अगर J का भाई हो गया तो ये दोनों के वीच में ये होरिजॉन्टल लाइन अब J यहां भाई है या बहन है इस बारे में कोई जानकारी हमारे पास नहीं है आगे बोल रहा है J प्लस L प्लस का मतलब दिया गया Rs की पुत्री है अर्थात J जो है वह L की पुत्री है अब इस J को हम L की पुत्री बनाएंगे तो L चला जाएगा उपर वाले पीडी में J नीचे चुकि J पुत्री है तो पुत्री को नीचे वाले पीडी में ये महिला हो का या तो भाई होगा या फिर बहन अब यह महिला है या पुरुस है इस वारे में कोई जानकारी नहीं है सबाल में यह पूछ राइक है कि L E से किस परकार संबन्देत है यानि आपको L का रिस्ता E से बतलाना यह रिस्ते बतलाना तो देखिए ए जो है एक महिला महिला का ये पती अपती के ये पिता पती के पिता को रिष्टे में ससूर कहा जाता है तो राइट आंसर जो है वो आपका option नमर A हो जाएगा 64 के बाद आईए अगले सबाल के ओर question नमर 65 पे आप लोग नज़र डालेंगे 65 में क्या बोला जा रहा है तो यहां पे आपको coding decoding से question दिये गए एकदम आसान question है और इसे समझने की जोड़त है आपको बोला गया कि E A R L Y इसको code किया गया है Z N S C F अगर सभी लेटर का अलफा का 18 L का 12 और Y का 25 यहां हो जाएगा Z का 26 N का 14 S का 19 C का हो जाएगा 3 F के हो जाते हैं छे देखिए किस परकार के changing हुए हैं तो यहां पर 25 और एक लास्ट लेटर से 25 और एक आपको हो जाता है 26 बारह और दो आपके हो जाते हैं 14 उसी परकार 18 और एक आपका हो जाता है 19 फिर यह जोड़ा गया एक और आपके हो जाते हैं फिर तीन फिड़ जोड़े गता आप 5 और एक हो जाते हैं 6 अर्था यहां पर यह हुआ कि लास्ट लेटर से पहले एक जोड़ना है उसके बाद दो फिर एक सिर दो फिर 1-फिर दो यही किरम आपके जाड़ी रहें तो जब X का अगला लेटर Y B O में अगला दूसरा लेटर जो होगा वो होगा आपका Q फिर B का आगे का लेटर होगा C N का दो आगे जाएंगे तो लेटर हो जाएगा P I का A का आगे लेटर हो जाएगा J तो राइट आंसर होगा Y Q C P J आपका बिल्कुल सही आंसर होगे तो 65 के बाद चले आईए अगले question Q 66 में यहां क्या बोला जा रहा है आपको OEC option चुनना है यानि इन तीनों नम्मर का आपस में जो संबंध होगा इन तीनों का जो होगा वही संबंध इन चार विकल्पों में से किस भी कर्प में है यह आपको देखना है तो यहां देखिए 30, 93, 1 इनके बीच का संबंध क्या है तो 30 गुने 3 यहां क्या किया गया कि 30 गुने 3 पलस आपका हो जाता है 3 यानि 30 गुने 3 90 और 3 आपका हो जाता है 93 लेकिन यहां पे नम्मर आपका दिया हुआ एक तो एक और दो अगर हम जोडते है तो 3 हो जाता है यानि 2 जोड कर यहां पर बढ़ाया गया अगर दूसरे को हम चेक करें तो यहां पर बावू है आपका 42 गुने 3 अगर हम करते हैं तो 42 गुने 3 हम करते हैं तो कितना हो रहा अब यहां देखे क्या है यहां पर एक दूसरे तरीके से इसको हम समझने की कोशिश करते हैं वो तरीका यह है जैसे यहां हुआ है कि 30 गुने 3 यह हो गया इसके साथ में जोड़ा कितना गया तो 1 गुने 3 को जोड़ा गया क्लियर तो यहां 30 गुने 3 आफका हो जाता है 90 पलस एक गुने 3 हो गया 3 बरावर 93 क्लियर आगे देखे इस वाले नमर को अगर हम चेक चेक करें तो यहां भी करेंगे 42 गुने 3 इसके साथ जोड़ेंगे कितना तो आफका यहां 2 दिया हुआ है तो 2 गुने आफका हो जाएगा 3 42 गुने 3 आफका हो जाता है 2 तिया 6 126 अफ़लस आफके हो जाएंगे 2 तिया 6 तो 126 आफका हो जाता है 132 तो यहां पर भी नमर दिया गया 132 अगर इसके अनुसार हम चलने 3 से गुना करके या जो भी तो उसके अनुसार हम कैसे चलेंगे तो 14 तिया तो आफका हो जाता है बाबु कितना 42 जो कि यहां 20 है यह होगा नहीं 4 गुने 3 आफका 12 आफ 5 तिया हो जाता है 15 12, 15, 27 यह भी नहीं होगा उप्सन नमर बी को चेक करें तो 5 तिया 15 29 यह तो बहुत ज्यादा हो जाएगा यह भी नहीं होगे अगर D को हम चेक करते हैं तो वही पैटर्न पर देखिए अगर हम 3 गुने 7 कर देते हैं ठीक है 3 गुने 7 3 गुने 7 नहीं यहां करेंगे 3 गुने 3 चुकि 3 से यहां गुना हुआ है 3 गुने 3 जोड करेंगे यहां कितना तो 7 गुने 3 यह हो जाएगा 7 गुने 3 तेखिए यहां से यहां पैटर्न फॉलो किये हैं पहले 3 से गुना और यहां भी 3 से गुना अब इस अधार पर चलेंगे 3 गुने 3 आफका हो जाएगा 9 असत्या आफका हो जाएगा 21, 9 और 21 आफका हो जाएगा 30 जो कि यहां बीच में आफके नमबर मौझूद है तो इसके समान जो आंसर होता है वो आफका हो जाता है ओप्शन नमबर D चले आईए अगले कोश्टन की ओर तो 66 के बाद आगे है सारसक अब यहां पर पूछ क्या रहा है तो पूछ रहा है कि 3 के अपोजिट में क्या होगा अगर व्यू आफ 1 और 3 को देखे तो यहां है 5, 4, 3 यहां 4, 1, 6 अगर क्लॉक वाइट चले तो 4 और 4 आफके क्या है कॉमाने तो यहां से क्लॉक वाइट 4, 4 के वाद 3, 3 के वाद 5 यहां 4 के वाद क्लॉक वाइट चलेंगे तो ऐसे तो 4 के सामने 4, 4 के वाद 1, 1 के वाद 6 तो विपड़ीत जो समान है उसके विपड़ीत में वो होगा जो इन दोनों पे लिखा हुआ नहीं है इन दोनों पे अंक 2 नहीं है तो चार के अपोजिट दो हो गया पूछा गया तीन के अपोजिट तो तीन के अपोजिट में आपका अंसर एक हो जाएगा सारसथ के बाद चले आईए कोश्चन नमर आरसथ में तो सबाल में ये वोला गया कि गौरया ब्रिक्च के समान सबसे ज़्यादा मेल खाने वाला गौरया ब्रिक्च पे रहते हैं उसी प्रकार मचली जो है वो पानी में रहती है तो आंसर दीजेगा ओफशन नमर डी आरसथ के बाद अगला कोश्चन हम देखते हैं 69 नमर तो यहाँ पर पूछ रहा है तीसरे अस्थान पे कौन आएगा तो इन सभी में अगर देखा जाए बाबू तो चार लेटर तो सभी में समान है S I C K S I C K S I C K S I C K S I C K S I C K S I C K S I C K S I C K K के बाद अगर देखें बाबू तो यहाँ L है यहाँ E है यहाँ E है और यहाँ आपका L यहाँ आपका N तो N से पहले तो यह L वाले होंगे और L वाले से पहले यह E वाले होंगे अच्छा ये तो है ही नहीं, इसको चेक करने की जूरत ही नहीं, ये तो option है अब देखें सबसे पहले, यहाँ पर वावू है आपका N, यहाँ है आपका L, यह भी L और ये सबसे अंत में जाएगा पांच में नमर पर, ठीक है ये चला जाएगा वड़ पांच में नमर पर, अब L वाले को देखें तो L से पहले E, यह हो जाएगा आपका दूसरा नमर अब L वाले में देखेंगे तो L के बाद यहां Y है यहां आपका E है यह हो जाएगा तीसरे नमर और यह हो जाएगा आपका चोथे नमर आपसे तीसरा पूछा गया तो answer दिजिएगा इसके लिए आपका हो जाएगा यानि Option नमर D आपका बिलकुल सही answer है 79 के बाद चले आईए अगले सवाल के ओर कुश्चन नमर 70 देखेगा 70 नहीं 80 80 बोल रहा है कि सभी से बिनमरता से बात कीजिए भले ही आपकी समाजिक इस्थिती उच्चो हो कहने का मतलब है कि समाज में आप इस्थिती उच्चो मतलब आप अमीर हो फिर भी समाज में आपको क्या करना है एक बिनमरता से बात करनी चाहिए अब देखे इस पर धारनाई क्या करता है धारना करता है कि आम तोर पर लोग उच्छ समाजिक इस्थिती हासिल करने के बाद बिनमरता से बात नहीं करते हैं ये बिल्कुल सही है नहीं करते हैं तभी तो अस्टेटमेंट में ये चीजे कही गई कि आप वले ही समाजिक इस्थ तो यहां आपका पुर्वधारना क्या है गलत हो जाएगा तो यहां आंसर दीजेगा केवल पुर्वधारना एक अनुसरन करता है आपका बिल्कुल सही होगा असी के बाद आए कोश्चन नमर 81 में तो यहां पर फिर सैलोगिजमिस कोश्चन है तो स्टेटमेंट में बोल रहा कुछ गायक नर्तक नहीं है फिर बोला गया कुछ नर्तक आपके कलाकार हैं और कोई भी कलाकार जादूगर नहीं है तो यहाँ figure बनाएए ये हो जाएगा आफका गायकCalthis और बोला गया कुछ गायक जो है वो नरतक नहीं यानि गायक का मान लेते हैं ये वाला जो पाट है वो आफका नरतक नहीं है तो ये हो जाएगे आफके नरतक नरतक नहीं है तीर अगला statement कहता है कि कुछ नरतक कलाकार है यानि ये कुछ नर्तक जो है आपके क्या है कलाकार है और फिर आगे कहता है कोई कलाकार जादूगर नहीं है यानि जितने भी कलाकार हैं उनमें से कोई भी जादूगर नहीं है अब यहाँ पर इन चीजों को समझिए कि कलाकार और जादूगर के वी जो कंकुलूजन होगा व और इस cut के निशान पर conclusion सम का वोलना आपका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा और जो figure एक दूसरे को touch नहीं करता उसके बीच में कोई भी definite conclusion हम लोग नहीं देंगे तो पहला conclusion कहता कि कुछ गायक कलाकार है अब देखिए गायक और कलाकार इन दोनों का आपस में कोई संबंध नहीं है अब इनका इनसे relation होगा नहीं होगा positive होगा negative होगा कोई definite नहीं तो पहला नमबर conclusion आपके हो जाते हैं गलत दूसरा कता कुछ नर्तक जादूगर नहीं है अब देखिए जब कुछ नर्तक कलाकार हैं और कोई कलाकार जादूगर नहीं है मतलब नर्तक का ये वाले part भी definite है कि वह जादूगर नहीं होगा तो दूसरे नम्मर कंक्लूजन आपके सही हो जाएंगे तीसरा कता कुछ गायक जादूगर है अब देखे गायक यहां है जादूगर यहां इन दोनों का आपस में कोई संबंद नहीं चुकि जब गायक और कलाकार का ही संबंद नहीं है तो फिर गायक और जादूगर का भी कोई नहीं तो इन दोनों के बीच में एक भी definite कंक्लूजन नहीं निकाला जाएगा तो तीसरे नम्मर आपके हो जाएंगे गलत आंसर दिजिएगा केवल निसकर्स दो अनुसरन करते हैं ऑप्शन नमर सी आपका विलकुल सही आंसर तो सभी का चहरा के अंदर रुकी है और रहा है तो दो दो चार चार दो छे छे दो आठ आठ विकती हो गए अब देखे आगे सवाल में क्या बोल रहा है बोल रहा है कि जी एके बाई और निकरतम अस्थान पर अब जी जो है एके बाई और निकरतम अस्थान पर यहां जी ह पिर आगे बोल रहा है डी के दाई और तीसरे अस्थान पर वैटा है और डी के दाई और का मतलब हो गया यह जी नाम का ही जो बैक्ती है वह डी के दाई और तीसरे अस्थान पर अगर डी के दाई और तीसरा होगा तब डी का अस्थान यहां रखेंगे डी के राइट इधर ह चांगे तो पहला दूसरा तीसां पर यहां जी हो गया आगे लाइन में करता है कि कीए और बी के बीच दो वेक्तिवेट हैं अब अगर थो है यह का या तो अस्थान वेह तो होगा या फिर यहुगा इन दोनों में B का कोई भी अस्थान हो सकता है B के लिए जब भी होगा तो इन ही दोनों में से कोई एक होगा अब देखिए अगला लेन में कहता है कि C, B का निकरतम परोशी नहीं है अर्थात C और B दोनों ये एक साथ नहीं बैच सकते हैं ना तो लिफ्ट में और ना ही राइट में फिर आगे बोला कि E और F एक दूसरे के बगल में बैचे हैं अर्थात E जहां भी बैचेगा उसके बगल लिफ्ट या राइट में F का होना जरूरी है फिर आगे बोला F A और D का निकरतम परोशी नहीं है F जो है बाबू वह ना तो A के बगल में बैचेगा और ना ही वो D के बगल में तो A के लिए या तो ये F के लिए या तो ये वाला स्थान होगा और ये वाला स्थान हो सकता है अब देखे F A और D का निकरतम परोशी नहीं है फिर बोला गया C, G का निकर्तम परोसी अगर C, G का निकर्तम होगा तो G यहां पहले से है तो यहां निकर्ट में तो A पहले से है तो C का अस्थान हम यहां देंगे अब देखे B और C परोसी नहीं यानि B का स्थान अब निश्चित हो गया यहां नहीं होगा तो B का स्थान निश्चित रुख से आपके यहां हो जाएंगे एक लाइन और बोला गया था कि E और F एक दूसरे के बगल में बैठे हैं दूसरी चीज F जो होँआ A और D के बगल में नहीं बैठे गा और परोसी के लिए यहीं दो स्थान है तो जाहिसी बात है E का स्थान यहां हो जाएगा F का स्थान यह हो गया सारे व्यक्ति बैठे गए एक बच्रा H, H का स्थान यहां हो जाएगा तब सवाल में आगे आपसे पूछ रहा है कि F के बाई और दूसरे अस्थान पर कौन बैठा है तो बोलेlei F के बाई और दूसरा तो F का बाई और इधर होगा तो F के बाई और पहला और दूसरा दूसरा वीक्ति कौन है A, answer दीजिएगा A, option number A, आपका सही answer होंगे चलिए, 82 के बाद हम लोग देखते हैं question number 83 में तो यहाँ आपके coding, recording से सवाल पूछे गए तो सवाल में आप से पुल्च लाए कि tomato is tasty का code क्या होगा, तो सबसे फाले यहाँ क्या करना है, common के आधार पर हम लोग answer देते हैं, तो देखे, इसमें आपका testy है, और फिर आपके कहां testy है, इसमें भी testy है तो इन दोनों में देखिए common आपका कौन सा code जा रहा है तो इन दोनों में हम देख रहे हैं B, I, R, B, I, R अर्था testy का जो code होगा वो B, I, R होगा, जिसमें B, I, R नहीं, उस option को पहले काट के हटा दीजिए तो A और D आपके पहले हट चुके हैं अब देखे इसके बाद, आपको किस का code चाहिए, तो आपको चाहिए इज का code, यहां दिया हुआ है ना tomato is testing, तो इज का code कहां से होगा, तो इज यहां और इज आपके यहां है इन दोनों में अगर हम common देखें तो P, I, C, N, A, C H, O, R, यहां देखें H, O, R, H, O, R common है यहां इज का code होगा, H, O, R जिस option में H, O, R नहीं हो, उसको नहीं लेना है तो यहां B, I, R, H, O, R मौझूद है, यहां भी B, I, R, H, O, R मौझूद है, तो यह दोनों option भी हमारा जासकता, अब हम code निकाल लेंगे किसका, टोमेटो का, तो टोमेटो का code आपका तभी निकलेगा, यहां इज का निकल गया, गरीन का निकलेगा तो देखे, green के लिए क्या है इन दोनों में एक कोई common होगा जो green का होगा, N, A, C N, A, C, यह क्या है green का code है, तो जिसमें N, A, C है, उसको तो हटा देते हैं नहीं हटाएंगा भी चुकी है, ही नहीं अब एक काम out किया जाए देखे, क्या करना है तो यहाँ पर easy का code हो गया green का हो गया, तो जो 6 बचा हुआ ही किसका code होगा tomato का हो जाएगा, तो P, I, C आपका एक 6 बच रहा है तो जिस option में P, I, C, P, I, C यहाँ option C में है, right answer दीजएगा option number C, यह B आपके क्या है गलत है, question number 83 का answer हो जाएगा, option number C चले आईए आगे 84 में तो यहाँ पर देखो बबू क्या है answer तो सीधा 8 गुने 2, 16 16 और 5 हो जाते हैं आपके 21, उसी परकार आगे 6, 4, 24, 24 और 2 आपका होता है 26, फिर आगे बढ़िए तो 3, 21, 21 और 9 आपके होंगे, 30, right answer दीजएगा, option number D 84 के बाद 85 अब यह missing number के question आपके दिए गए तो बबू missing number का question है तो किस परका, यहाँ देखी 144 यह बबू आपका 12 का square है 49, 7 के square है और 36 आपके 6 के square है अगर इन सभी को हम जोते हैं तो 12, 7, 19, 19, 6, 5 जो कि यह 5 जो कहां साया 25 का, ठीक है 25 जो है यह आपका इनका योग हो रहा है 25 चलिए ठीक है अब उसी परकार अगर चलेंगे तो यह 529 529 अच्छे इसका तो पूछा गया इसको पहले चेकर थे 961, 961 आपका 31 का square है, 256 आपके 16 का square है, 121, 11 का square अगर इनका हम योग देखें तो कितना है, 31, 16, 47, 47, 11, आपके अंठावर, बस यही काम तो किये गए अब यहाँ square वाले नमर को निकाल लेना है और यहाँ देखें क्या आना चाहिए, जो की 42 आपका हो जाए, 529 यह आपका 23 का square 196 यह हो गया 14 का, सारे जोड़कर होना चाहिए, 42, तो यहाँ पर है आपका 23, 14, यह हो जाते है 37, यानि 5 जोड़ेंगे तो 42, 37, 5 हो जाएगा 25, अर्थात यहाँ नमर होना चाहिए, 25 तभी आपका सभी का योग कितना हो जाएगा, 24, तो राइट आंसर जो होगा, आपका वो होगा आपसन नमर बी, कोश्चन नमर 85 का आंसर जो होगा वाबू, वो आपका हो जाएगा, आपसन नमर बी और इसी के साथ टेक्निसियन गरेट 3 में सेट नमर 9 में पूछे गए सारे कोश्चन आप लोगों के हो गए और यहाँ से आगे हम लोग सेट नमर 10 में मिलेंगे, तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और मन लगा कर सेट मारते रहिए